नमस्कार दोस्तों, तेजपाल सिंह कपूरथला। दोस्तों, मैं आज इस छोटी सी वीडियो में आपसे कुछ विशेष बात करना चाहता हूं। हमारा भारत एक लोकतांत्रिक देश है और हमारा संविधान सब नागरिकों को बराबर के अधिकार देता है। हमारे संविधान के अनुसार किसी भी वजह से किसी तरह का भेदभाव नहीं किया जा सकता, वो ना चाहे धर्म के आधार पे हो, चाहे जाति के आधार पे हो, चाहे रंग नस्ल भेद के आधार पे किसी नागरिक में आपस में मतभेद नहीं किया जा सकता है। सबको बराबर के अधिकार है। अगर एक कानून की रक्षा करने वाला व्यक्ति कानून तोड़ता है या एक साधारण व्यक्ति कानून तोड़ता है तो सबके लिए बराबर सजा का प्रावधान है। तो फिर वो चाहे कितने भी बड़े ओहदे पे हो, वो कितने भी बड़े जगह पे बैठा हो, अगर वो भारतीय कानून को तोड़ता है तो उसके लिए भी सजा मुकर्रर है। तो इस तरह से आजकल जो एक नया भेदभाव शुरू किया गया है, जो भारत सरकार नहीं कर सकती है, क्योंकि जब जब भारत सरकार से आरटीआई डाल के पूछा गया कि ये जो टीका है, क्या ये टीका हर एक के लिए अनिवार्य है, तो हमेशा जवाब जो मिला है ये ये वॉलंटियर है, आप अपनी इच्छा से ले सकते हैं, लेना चाहें तो, नहीं लेना चाहते तो नहीं ले सकते। लेकिन कुछ स्टेट गवर्नमेंट्स, कुछ राज्य की सरकारें अपने स्तर पर इस तरह के ऑर्डर्स निकाल रही हैं। जैसे आपने सुना होगा कि बॉम्बे में लोकल ट्रेन में चढ़ने के लिए ये लागू कर दिया गया कि जिन लोगों ने दो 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 टीके लिए हुए हैं वही ट्रेन में सफर कर पाएंगे, जिन लोगों ने ये टीका नहीं लिया है वो ट्रेन में सफर नहीं कर सकते हैं। इसी तरह से अलग अलग स्टेट गवर्नमेंट या अलग अलग प्रशासनिक अधिकारी अपने अपने स्तर पर इस तरह के ऑर्डर्स निकाल रहे हैं कि अगर आप टीका नहीं लेंगे तो आपकी नौकरी चली जाएगी, आप टीका नहीं लेंगे तो आपको जबरन छुट्टी में भेज दिया जाएगा, आप टीका नहीं लेंगे तो आपकी सैलरी रोक ली जाएगी, आप टीका नहीं लेंगे। अब जो गरीब लोग हैं, जो आम साधारण लोग हैं, गरीब लोगों को ये बोला जा रहा है कि आपको जो पाँच किलो गेहूं मिलता है, जो अनाज आपको हर महीने मिलता है सरकार की तरफ से, वो नहीं मिलेगा अगर आपने टीका नहीं लिया तो।
तो मैं बहुत क्लियर बताना चाहता हूं, आज आ, कल डॉक्टर बीआरसी और NILESH OJHA जी जो एक सीनियर एडवोकेट हैं और बार काउंसिल के एक पदाधिकारी हैं, जिन्होंने इस बात को लेके वो जो नंगे जो खुलकर इस बात के लिए सामने आए हैं कि ये गैर कानूनी है, इस तरह के ऑर्डर जो कोई सरकार स्टेट गवर्नमेंट निकालती है या कोई अधिकारी निकालता है गैर संवैधानिक है, गैर कानूनी है, हम इनको चैलेंज करेंगे। बहुत सारी पिटीशन उन्होंने कोर्ट में फाइल भी की है। ये जो लोकल ट्रेन का मामला है उसके लिए भी बॉम्बे हाई कोर्ट में एक केस फाइल किया गया है और उन्होंने स्पष्ट तौर पे लोगों को भी ये बोला है NILESH OJHA जी ने कि आप चुप मत बैठे रहिए, अगर आप चुप बैठे रहेंगे तो आपके जो संवैधानिक अधिकार हैं वो आपसे छीन लिए जाएंगे। किसी अधिकारी को ये हक नहीं है, संवैधानिक तौर पे किसी अधिकारी को ये हक नहीं है कि वो इस तरह की डिस्क्रिमिनेशन या इस तरह का भेदभाव करे। आज बहुत स्पष्ट तौर पे एक भेदभाव करना शुरू कर दिया गया। एक वो लोग हैं जो जिन्होंने टीका लगवाया है, एक वो लोग हैं जिन्होंने टीका नहीं लगवाया है। जबकि बार बार जितनी बार भी भारत सरकार से पूछा गया आरटीआई डाल के, उतनी बार ही ये जवाब मिला है कि इस तरह का भेदभाव नहीं किया जा सकता, अगर टीका कोई नहीं लगवाता है तो उससे कोई भी सरकारी सुविधाएं नहीं छीनी जा सकती हैं। तो एक तरफ भारत सरकार क्लियर कट इस तरह का जवाब देती है और दूसरी तरफ कुछ राज्य सरकारें या कुछ अधिकारी अपने तौर पे ऐसे ऑर्डर्स निकाल रहे हैं। तो एडवोकेट NILESH OJHA जी ने बहुत क्लियर बात कही है कि एक तो आप अपने हक के लिए लड़ें, दूसरा उन लोगों को साथ में पार्टी बनाएं जो लोग आपको मजबूर कर रहे हैं। और जो भी अधिकारी इस तरह के ऑर्डर निकाल रहा है, सच में अगर हाई कोर्ट में जाता है ये मामला तो उन अधिकारियों को सजा हो सकती है अगर वो इस तरह के गैर संवैधानिक ऑर्डर निकालते हैं, इस तरह के गैर कानूनी हुक्म जो है जारी करते हैं। तो अब अवसर समय है, इससे अच्छा समय और कोई नहीं हो सकता। एक तरफ सभी की सभी राजनीतिक पार्टियां, मैं किसी एक पार्टी की बात नहीं करूंगा, हर राजनीतिक पार्टी इसका विरोध नहीं कर रही है, कोई भी राजनीतिक पार्टी इसका विरोध नहीं कर रही है। सारी की सारी राजनीतिक पार्टियां जहां जहां उनकी सरकारें हैं वो अपने अपने तरीके से इस टीकाकरण को लागू करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रही हैं, अपने अपने तरीके से डरा डरा कर लोगों को, लोगों को भरमा कर, लोगों को लालच देकर किसी ना किसी तरह से उनकी कोशिश है कि हम लोगों को जबरदस्ती ये टीका लगा दें। वो टीका जो एक्सपेरिमेंटल है, जो अप्रूव नहीं है, ऐसा टीका जिसके बारे में अगर हम बात करें, आपने टीका लिया है तो आपको कोविड हो सकता है और आप वायरस को फैला भी सकते हैं। अगर आपने टीका ले लिया है, दोनों डोज ले लिया है, तो आपको वो वायरस आपके अंदर आ सकता है, आपको बीमार भी कर सकता है और आप वायरस को फैला भी सकते हैं। तो अगर आपने टीका नहीं लिया है तो भी वायरस आपके अंदर आ सकता है, आप बीमार हो सकते हैं और आप वायरस को फैला सकते हैं। तो टीका लिया और नहीं लिया, इसमें अंतर तो बताएं। टीका लेने से क्या लाभ हो रहा है, जबकि टीका लेने वाले लोगों को बहुत सारे एडवर्स इफेक्ट आ रहे हैं। आरटीआई में ही बताया गया है कि चौंतीस हजार से ज्यादा के ऐसे मामले आए हैं जिनमें टीका का दुष्प्रभाव या साइड इफेक्ट सामने आया है और ऐसे ऐसे साइड इफेक्ट सामने आ रहे हैं, लोगों की क्लॉटिंग हो रही है, लोगों को पैरालिसिस हो रहा है, लोग जान से जा रहे हैं और बहुत सारे ऐसे साइड इफेक्ट्स इस टीके के सामने आ रहे हैं। कोई सरकार इसकी जिम्मेदारी नहीं ले रही है, कोई कंपनी इसकी जिम्मेदारी नहीं ले रही है। किसी व्यक्ति की इस टीके की वजह से मौत होती है तो उसके लिए किसी तरह के मुआवजे का कोई प्रावधान नहीं है। तो मैं लोगों को ये कहना चाहता हूं कि पांच किलो गेहूं के बदले अपनी जान दांव पे मत लगाइए, छोटी सी किसी नौकरी के बदले अपनी जान दांव पे मत लगाइए। इस चीज का विरोध कीजिए। अवेकन इंडिया एक मूवमेंट है, अवेकन इंडिया मूवमेंट से अगर आप जुड़ सकते हैं तो आप जुड़िए। अवेकन इंडिया मूवमेंट ने जो जिम्मा लिया है कि अगर आपके पास केस लड़ने के लिए वकील नहीं है या कोई और किसी तरह की मदद की जरूरत है तो अवेकन इंडिया मूवमेंट जो है वो आपको उस तरह की मदद भी कर सकती है। इसलिए अगर आपको किसी भी तरीके से मजबूर किया जाता है, जो डॉक्टर आपको मजबूर करता है, जो कहता है कि ये जबरदस्ती लेना ही पड़ेगा, वो डॉक्टर को भी पार्टी बनाया जा सकता है, उस डॉक्टर को भी सजा हो सकती है। ये पूरा का पूरा जो भी व्यक्ति, जो भी प्रशासनिक अधिकारी या जो भी राज्य सरकार इस तरह के ऑर्डर निकाल रही है वो पूरी तरह से गैर संवैधानिक है और गैर कानूनी है।
हम लोग चुप करके ना बैठें, हम लोग एकजुट हों, अवेयर हों और इस पे कार्रवाई करें। अगर आप अपने अधिकारी को अपने हाथ से लिख के भी एक नोटिस दे देते हैं कि मैं आपको पार्टी बनाऊंगा, भारत सरकार का ये कोई कानून नहीं है कि ये टीका लेना अनिवार्य है, तो आप राज्य सरकार या कोई अधिकारी कैसे इस चीज़ को लागू कर सकता है? आप गैर कानूनी कर रहे हैं, भारत सरकार के हुक्मों की उल्लंघना कर रहे हैं, कानून की उल्लंघना कर रहे हैं, आपको सजा हो सकती है, आपको जुर्माना हो सकता है, आपको हर्जाना देना पड़ सकता है। तो बोलें, मूक दर्शक मत बने और एक दूसरे की देखा देखी, मतलब जो लोग मेरे साथ बात होती है कुछ लोगों की, वो बोल रहे हैं जी दाने नहीं मिलेंगे, गेहूं नहीं मिलेगा। कौन बोले? लोग बोल रहे हैं। कोई आधार नहीं है इन चीज़ों का, ये अफवाहें हैं। कोई आपकी किसी सुविधा को रोक नहीं सकता, किसी सुविधा को आपसे छीना नहीं जा सकता। भारत सरकार की स्पष्ट, आप खुद दस रुपए लगते हैं, आरटीआई डालिए और ये सवाल भारत सरकार से पूछिए, आपको जवाब मिलेगा कि ये टीका जो स्वैच्छिक है, अगर आप लगवाना चाहते हैं लगवा सकते हैं, लेकिन लगवाना चाहते कि मामला भी, उसमें भी आपको देखना होगा कि इस टीके का क्या कोई लाभ हो रहा है। दोनों डोज लगवाने के बाद भी लोगों को ये वायरस लोगों के अंदर आ रहा है और ये वायरस लोगों की जान ले रहा है, जबकि वो लोग जिनके अंदर ये वायरस आया, नेचुरल इम्यूनिटी जिन लोगों में बिल्ड हो चुकी है, उन लोगों को ऐसे टीका लगवाने की कोई ज़रूरत नहीं है, बल्कि वो जो नेचुरल इम्यूनिटी बिल्ड हुई है, जिसने इस इस वायरस को मारा है, कुदरती तरीके से आपके शरीर ने इस वायरस से लड़ाई की है और इस वायरस को हराया है, अगर आप टीका लेंगे तो वो नेचुरल इम्यूनिटी पॉल्यूट होगी, नुकसान होगा, वो इम्यूनिटी जो है आपकी डिस्ट्रॉय होगी। टीका लेने के बाद कितने सारे ऐसी रिपोर्ट्स हैं कि कोई एंटीबॉडी बिल्ड नहीं हो रहे, बॉडी एंटीबॉडी नहीं बना पा रही है। तो जिन लोगों में हल्के लक्षण आए हैं, जिन लोगों को ये वायरस आया और खुद ही ठीक हो गए, घरेलू रेमेडी से या छोटी मोटी घरेलू कोई उपाय करने से ही बहुत सारे लोग ठीक हो चुके हैं, उन लोगों को किसी भी वजह से टीका लेने की ज़रूरत नहीं है। दरअसल लोग अपनी इच्छा से टीका नहीं ले रहे हैं, लोगों को डराया जा रहा है, लोगों को धमकाया जा रहा है, लोगों को ये बोला जा रहा है कि आपसे सुविधाएं छीन ली जाएंगी, तो इसका विरोध करना चाहिए। वो पार्टियां, मैं ये बात बोलना चाहता हूं कि जो लोग ऑपोजिशन में बैठे हैं उन लोगों को भी इसका विरोध करना चाहिए, लेकिन शायद सभी पार्टियां एक जगह पे एक मत हैं इस बात को लेके, और सभी पार्टियां उन कंपनियों को लाभ देने की फिराक में हैं जो इस टीके को बना रही हैं। बिल गेट्स जैसे लोग, वो जो विश्व के पूंजीपति हैं, जिन लोगों ने ये धार लिया है कि हम लोगों की जेब से पैसा निकाल के अपनी जेब में भरेंगे, ऐसे कुछ अधिकारी, ऐसे कुछ डॉक्टर, ऐसे कुछ चीफ मिनिस्टर हो सकते हैं जो उन कंपनियों को लाभ देने के लिए नीचे लोगों में ऐसा भ्रम फैला रहे हैं कि आपसे सरकारी सुविधाएं छीन ली जाएंगी। ऐसा कुछ नहीं हो सकता है, ये गैर कानूनी है, गैर संवैधानिक है। आइए हम एकजुट हों, इसके खिलाफ लड़ें। अगर नहीं लड़े तो हमारी आज़ादी छिन जाएगी, हमें गुलाम बना दिया जाएगा। आप सबका धन्यवाद, शुक्रिया, मेहरबानी।